दोस्तों, student life हमारी life का वो हिस्सा है जो कि हमारे पूरे future को decide करता है हम future में क्या करेंगे, हमारा character कैसा होगा, हमारी आददें कैसी होगी यह सब हमारी student life ही decide करती है वेसे तो हर student चाथा है कि उसके teachers और उसके बागी classmates उसकी तारीफ करें और class में सब उसका सम्मान करें और वो exam में भी अच्छा score करें लेकिन 99% students जाने अन जाने कुछ ऐसी गलतियां करते हैं जो उन्हें नहीं करनी चाहिए पिकोज ये गलतियां आगे जाकर आपकी permanent आदत बन जाती है फिर आप चाहकर भी अपनी गलतियों को नहीं सुधार पाएंगे तो आज इस वीडियो में मैं आपको वो चार गलतियां बताऊंगा जो कि almost हर student करता है और ये भी बताऊंगा कि आप कैसे उन चार गलतियों को सुधार सकते हैं दोस्तों ये वीडियो आपके लिए इतनी important है जितना आप सूच भी नहीं सकते इसलिए वीडियो को पूरी जरूर देखना I am 100% sure कि मैं जो गलतियां आपको बताने जा रहा हूँ उन में से कोई न कोई गलती आप भी जरूर करते हो इसलिए वीडियो को पूरा देखना तो दोस्तों मेरा नाम है Mr.Proton और आज मैं आपको बताऊंगा 4 mistakes that you make in your student life So let's begin Mistake No.1 Procrastination दोस्तों procrastination का मतलब होता है अपने काम को टालना या avoid करना लगबग हर student ये गलती करता ही है एक line है जो कि students में काफी famous है यानि कि आप अपने काम को अपनी पढ़ाई को हमेशा avoid करते रहते हो उसे postpone करते रहते हो कि आज नहीं कल से पढ़ूँगा दोस्तों अपने काम को टालने की ये यादत आगे जाकर काफी खतरनाक साबित हो सकती है पिकोज अगर आप अपना काम टाइम पर नहीं करोगे और उसे बस टालते रहोगे तो फिर आप उस काम को कभी नहीं कर पाऊगे क्योंकि ये जो आप बोलते होना कि कल से पढ़ूँगा ये कल कभी नहीं आता हम वादे तो अपने आप से भहुत करते हैं कि आज तो मत जम करके पढ़ूँगा लेकिन जब पढ़ने का टाइम आता है तब हम ये सोचते हैं कि अभी तो काफी टाइम है एक्जामस को आराम से पढ़ लूँगा अभी थोड़ा फोन यूज कर लेता हूं यूटूब पर कुछ वीडियोज देख लेता हूं और वीडियोज देखते देखते पता नहीं कब घंटों गुजर जाते हैं पता ही नहीं चलता और इस तरह से हम खुद का वेल्यूएबल टाइम वेस्ट करते रहते हैं दोस्तों अगर मैं रोज आपको एक छोटी लकडी तोड़ने को दूँ तो आप उसे अराम से तोड़ देंगे लेकिन अगर मैं काफी सारी लकडियां एक साथ दूँ और कहूं कि अब हिने तोड़ कर दिखाओ तो आप उन्हें नहीं तोड़ पाएंगे ऐसा ही एक्जामस के साथ होता है अगर आप रोज थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे तो एक्जामस आने पर आप पैनिक नहीं करेंगे विकोज आप अपना सिलेबस कम्प्लीट कर चुके होंगे लेकिन अगर आप एक्जामस से एक दिन पहले अपनी सारी किताबें लेकर बैठेंगे तो आपको समझी नहीं आएगा कि अब क्या करूँ इसलिए अपनी इस मिस्टेक को जितना जल्दी हो सके सुधार लो रेगुलर प्रोपर स्टेडी करो चाहें थोड़ा ही पड़ो लेकिन बी रेगुलर और काम को कभी भी कल पर मत छोड़ो आज का काम अभी करो तो दोस्तों ये थी आपकी पहली मिस्टेक अब बात करते हैं दूसरी मिस्टेक के बारे में मिस्टेक नमबर टू डोंट रन ओनली बिहाइंड मार्क्स इसका मतलब ये है कि सिर्फ नमबर्स के पीछे मत भागो दोस्तों एक्जाम्स में अच्छे मार्क्स लाने के केवल दो ही तरीके होते हैं एक तो रट्टा मार के और दूसरा टोपिक्स को समझ के तो अगर आप रट्टा मार कर एक्जाम्स में अच्छा स्कोर कर भी लेते हो तो वो मार्क्स किसी काम के नहीं है आप life में कुछ नहीं कर पाओगे अगर आप जो पड़ रहे हो उसे आपने समझा ही नहीं और सिर्फ रट्टा मार लिया और वहाँ जाकर लिख दिया तो इससे आपने कुछ उखाडा नहीं है बस कोपी पेस्ट वाला काम किया है मैंने इससे बहुत सारे लोगों को देखा है जो सिर्फ रटा मार कर पास होते हैं लेकिन लाइफ में कुछ नहीं कर पाते पिकोज उन्होंने कभी भी अपनी स्किल्स को इंप्रूव करने के बारे में सोचा ही नहीं सिर्फ भागते रहे नंबरों के पीछे और काफी सारे ऐसे लोगों को भी देखा है जिनके नंबर्स तो कम आते थे लेकिन उनोंने अपनी skills और self improvement पर ज़्यादा ध्यान दिया और आज वो successful हैं बड़ी बड़ी companies के मालिक बन चुके हैं या उनोंने खुद का business start कर दिया है इसलिए numbers को उतनी importance दो जितनी उनकी real में है ना उससे ज़्यादा ना उससे कम इसलिए अपनी knowledge को improve करने के लिए पढ़ाई करो पढ़ाई करो तो ऐसा लगना चाहिए जैसे कोई game खेल रही हो मज़ा भी आ रहा है और साथ में दिमाग भी तेज हो रहा है फिर देखो कैसे बदल जाएगी आपकी life इसलिए ये हमेशा ध्यान रखना जो भी पढ़ो उसे ऐसे पढ़ो कि यार आज कुछ नया सीखने को मिलेगा अगर ऐसे पढ़ोगे तो marks भी गजब के आएंगे और life में भी आप काफी तरक्की करोगे दोस्तों आपने वो line तो सुनी ही होगी ये line एकदम सही है हमारा future कैसा होगा ये हमारे आसपास के लोगों पर ही depend करता है अगर आपके आसपास negative ही negative लोग है तो आप में भी negativity आनी ही आनी है अगर आपके पास positive लोग हैं अच्छे लोग हैं तो आप भी automatically उनके जैसे ही बनोगे इसलिए कहते हैं कि संगत का असर बड़ा गजब का होता है अगर अच्छे संगत में रहोगे तो अच्छे बनोगे और एक बार बुरी संगत में चले गए तो आप भी बुरे ही बनोगे इसलिए हमेशा दोस्ती उनसे करो जो आपसे एक level उपर हैं इससे क्या होगा कि आप भी उनके level पर चले जाओगे अगर अपने से नीचे level वालों के साथ दोस्ती रखोगे तो आप भी नीचे गिर जाओगे level का मतलब मेरा intelligence से है अगर आपके दोस्त नशा करते हैं तो आज नहीं तो कल आप भी उनकी ही तरह नशा करने लगोगे और अगर आपके दोस्त आपके friends intelligent यानि की बुद्धिमान और पढ़ाई में अच्छे हैं तो वो आपको भी अपनी ही तरह intelligent और superb बना देंगे अगर अच्छे दोस्तों के साथ रहोगे तो अच्छी आतें सीखने को मिलेंगी और अगर बुरे दोस्तों के साथ रहोगे तो वही बुरी आतें आप में भी आ जाएंगी इसलिए दोस्तों संगत का असर पढ़ता ही पढ़ता है इसलिए बुरी संगत से हमेशा बचो और अच्छे और इंटेलिजन्ट लोगों के साथ जाकर चिपक जाओ वो आपको भी अपनी ही तरह बना देंगे आई होप आपको मैंने जो भी बताया वो समझ आया होगा दोस्तों सोशल मीडिया को इसलिए बनाय गया था ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से कनेक्ट कर सकें और उनके साथ अपने नोलेज को शेयर कर सकें लेकिन अनफोर्चुनेटली आज हम उसी सोशल मीडिया का यूज सिर्फ टाइम पास के लिए करते हैं सस्त तो ये है कि हम सोशल मीडिया को यूज नहीं करते सोशल मीडिया हमें यूज करने लगा है ये तो हर स्टुडेंट की प्रोबलम है कि जब भी वो पढ़ाई करने बैठता है तो उसका ध्यान फेस्बुक और इंस्टाग्राम के नोटिफिकेशन पर जरूर जाता है और फिर वो खुद से सिर्फ पांच मिनट का सोशल मीडिया यूज करने का वादा करता है लेकिन ये पांच मिनट कब दो तिन घंटे में तबदील हो जाते हैं पता ही नहीं चलता पिकोज सोशल मीडिया का कोई एंड नहीं है दोस्तों बस करते रहो स्क्रोलिंग कितना करोगे आप ही ठकोगे सोशल मीडिया नहीं ठकेगा वो आपको नए-ने पोस्त दिखाता रहेगा और आपका वेल्यूएबल टाइम वेस्ट करता रहेगा इसलिए आज से एक काम करो अगर मेरी बात मानते हो तो सोशल मीडिया की नोटिफिकेशन्स को ओफ कर दो इससे क्या होगा कि जब भी आप पढ़ाई करोगे तो आपको नोटिफिकेशन्स परिशान नहीं कर पाएंगे और आप अपनी पढ़ाई पूरे मन से कर पाओगे जब भी पढ़ो तो फोन को साइलेंट करके रख दो कहीं पर और अपना पूरा धान सिर्फ पढ़ाई परी रखो और आई प्रोमिस अगर आपने ऐसा किया तो आपकी ये सोशल मीडिया की एडिक्शन जल्दी ही छूट जाएगी और आप अपने टाइम को पढ़ाई में लगा पाएंगे तो दोस्तों ये मैंने कुछ मिस्टेक्स बताई है जो कि हर स्टुडेंट अपनी लाइफ में करता है जो कि उसे नहीं करनी चाहिए पिकोज अगर आप अपने टाइम को सही जगर इन्वेस्ट करोगे तो आप सोच भी नहीं सकते कि आपको कितना बड़ा रिजल्ट मिल सकता है आप अपनी क्लास में सबसे आगे निकल सकते हो क्लास में ही नहीं आप कुछ ऐसा कर सकते हो जो किसी ने सपने में भी नहीं सोचा होगा इसलिए अपने आप पर पूरा विश्वास करते हुए आज ही मेरी बताए गई इन बातों पर ध्यान दो और इन सब आत्तों को अपनी लाइफ से बाहर निकाल फेंगो फिर देखना आपकी लाइफ ओटोमेटिकली इतनी अच्छी हो जाएगी कि आपको खुद पर प्राउड फील होगा इसी के साथ बेस्ट ओफ लग और थैंक्स पर वोचिंग दिस वीडियो लव यू ओल